हम सभी महासाध्वी श्री सत्य साधना जी महाराज साहब की प्रेरणा से पूज्य गुरुदेव श्री उपाध्याय प्रवर श्रमण श्रेष्ठ श्री मूलचंद जी महाराज साहब का जन्म दिवस मना रहे हैं। उसी परिप्रेक्ष्य में मैं दो चार अपनी बातें कहूँ, उससे पहले भजन की कुछ पंक्तियां हैं। गुरुदेव के चरणों में इन समर्पित पंक्तियों को थोड़ा सा गुनगुना लेते हैं। जय हो गुरुवर की, करुणा सागर की, दिव्य दिवाकर की जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो गुरुवर की, करुणा सागर की, दिव्य दिवाकर की जय हो, जय हो, जय हो, जय हो। भटके हुओं को राह दिखाते, भटके हुओं को राह दिखाते, हर मुश्किल में अपना बनकर सोई आस जगाते, मंगलकारी है भव दुखहारी है, मंगलकारी है भव दुखहारी है, कल्प तरुवर की जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो गुरुवर की, करुणा सागर की, दिव्य दिवाकर की जय हो, जय हो, जय हो, जय हो। गुरुदेव श्री जी से मेरा बहुत परिचय तो नहीं है और न ही मुझे उनके संबंध में बहुत ज़्यादा जानकारी है, पर कुछ बार मिलन जरूर हुआ है और जितनी बार मिला हूँ उनकी एक अलग छवि मन में हमेशा बस कर रही है। तब तो मेरी उम्र भी पंद्रह या सोलह साल की रही होगी, सोलह साल की। सत्रहवें में प्रवेश हुआ ही हुआ था। काले डंडे वाले बाबा श्री मोहनलाल जी महाराज साहब जो उन दिनों रतलाम में थे और हमारा बिहार हुआ था, इंदौर चतुर्मास के पश्चात उसी तरफ से हम वापस दिल्ली लौट रहे थे। रतलाम में बाबा जी से मिलना हुआ, बाबा जी के सानिध्य में रहे। तो उन दिनों चित्तौड़ में दीक्षा की तैयारियां चल रही थी। तो तब बाबा जी बोले कि तुम दिल्ली की तरफ चल रहे हो तो साथ में चलेंगे, मैं भी चलूंगा। चित्तौड़ में दीक्षा करवाना, दीक्षा समारोह है उसमें भाग लेना और उसके बाद तुम दिल्ली की तरफ चले जाना। गुरुदेव श्री सलाहकार गुरुदेव श्री ramnik muni जी महाराज साहब हम थे। तो गुरुदेव श्री जी के साथ चित्तौड़ में आए। चित्तौड़ में दिवाकर परंपरा से उन, उन दिनों बहुत सारे साधु साध्वी आ रखे थे वहां पे। उन्हीं में हमारे उपाध्याय प्रवर श्री मूलचंद जी महाराज साहब भी थे। तो कुछ साध्वियों से दिवाकर परंपरा के हमारे परिचय में थे, तो वो हमें ना बस कहते थे वहाँ तो बाबा जी मिलेंगे, वहाँ तो मूलचंद जी मिलेंगे, वहाँ तो उपाध्याय जी मिलेंगे, वो बहुत कड़क हैं, बहुत अनुशासन वाले हैं, कोई और पता नहीं कैसे कैसे, मतलब ऐसे होता ही है ना बताने का कि वो ऐसे वो ऐसे। तो मन में एक अनुशासन वाला थोड़ा सा वो था, जैसे एक डर सा होता है कि कहीं कोई गलती ना हो जाए, कोई भूल ना हो जाए चलने में, फिरने में, बोलने में, तो ऐसा था। फिर मिलना हुआ। काले डंडे वाले बाबा श्री मोहन लाल जी महाराज साहब ने हमारा परिचय करवाया कि ये हैं, गुरुदेव श्री जी का करवाया, हमारा करवाया, छोटे संतों का। जब परिचय हुआ, बाबा जी बहुत प्रेम से बोले, बहुत प्रेम से परिचय हुआ, संपन्न हुआ। शाम को प्रतिक्रमण भी हुआ। उसके बाद वैसे छोटे बहुत प्रश्नोत्तर आपसी जो वार्तालाप होता है, वार्तालाप हुआ। दूसरे दिन प्रवचन सुना और प्रवचन में उनका जो प्रवचन की शैली है वो सारी आगमिक थी, सूत्रगत थी। औरों का तो मुझे पता नहीं है क्योंकि लोग शास्त्रों को कम सुनना पसंद करते हैं, बस उन्हें चुटकुले सुना दो, इधर उधर की शेरो शायरी सुना दो, कविताएं सुना दो, भजन की दो चार मुखड़े सुना दो, तो उनको पसंद आता है ये माल मसाला।
है ना। फिल्में ना दो तरीके की होती हैं, वैसे तो तरीके बहुत सारे होते हैं जोनर, पर उनमें ना दो, एक है आर्ट और एक है मसाला। तो लोग मसाला मूवी ज़्यादा पसंद करते हैं, आर्ट मूवीज कहाँ चलती है ना। समाज भी ऐसा ही है, उन्हें शास्त्र प्रवचन ज़्यादा अच्छे नहीं लगते, उनको इधर उधर की बातें सुना दो ना प्रवचन में, कुछ चटीले चटकीले बातें तो अच्छा लगता है। खैर, गुरुदेव श्री जी ने भी प्रवचन दिया, मुझे तो बहुत पसंद आया। वहां पर जितने दिन रहे हम, पाँच सात दिन, उनका सानिध्य मिला, बार बार मिलना जुलना हुआ। जितने भीतर का वो बिठा रखा था ना पहले से, इतनी भी धारणाएं वो सारी धुल गई। और बाबा जी की सहजता और उनकी सौमनस्यता का, उनकी सहृदयता का, उनके प्रेम का पता चला। खैर, वहां से विहार हुआ। फिर पुनः अभी कुछ साल पहले मिले थे, मुझे सन तो याद नहीं है, पुनः मिलना हुआ। जब मिले तो मिलते ही बोले, अरे तुम तो वही हो, पर अब है ना तुम्हारी थोड़ी सी दाढ़ी आ गई। खैर दाढ़ी अभी भी बहुत ज़्यादा नहीं है, पर तब तो बिल्कुल भी नहीं थी। सोलह सत्रह अठारह साल तक तो शायद मेरी दाढ़ी आई ही नहीं थी। खैर बाबा जी बोले, करे हाँ अब तो तुम्हारी थोड़ी सी दाढ़ी आ गई है। वो पाँच सात दिन का उनके दिमाग में फिर भी वो याद था कि हाँ भैया ये वही आदमी है। खैर दूसरे परिचय में कोई बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा मिले थे। उसके बाद हम, ये 2013 की बात है शायद, जब हमारा सवाई माधोपुर चतुर्मास था। ये दो बार मिलना हुआ है उनसे, पर इन दोनों बारों के परिचय में, दोनों बारों के मिलन में बाबा जी की जो हमारी, जो हमारे मन में या मेरे मन में छवि है, बहुत उदात्त है, बहुत उदार वाली छवि है। तो ऐसे जो आज हमारे संघ के वयोवृद्ध महापुरुष हैं, सर्वाधिक आयु वाले हैं, और केवल इस शरीर की आयु से ही नहीं बल्कि ज्ञान में भी, ध्यान में भी, अनुभव, अपने अनुभव में भी, संयमीय जीवन में भी उनका जो सारा का सारा उनकी आयु है, जो उनकी वृद्धता है, हम उसको नमन करते हैं। और नमन करते हुए मैं तो यही कह सकता हूँ, ऐसे महापुरुषों के लिए तो क्या शुभकामना मैं बहा सकता हूँ। छोटा सा अदना सा संत हूँ, पर उनके प्रति इतना जरूर कहूँगा कि आपके जैसा ज्ञान, ध्यान, जीवन शैली हमारी भी हो, हमारा भी उद्धार हो, हमारा भी कल्याण हो, आपकी छत्र छाया बनी रहे, आपका आशीर्वाद इसी प्रकार बच्चों पर बना रहे। इन्हीं भावनाओं के साथ मैं अपनी बातों को विराम देता हूँ। ओम शांति।